हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने योट्यूब चैनल दा नेक्स्ट लेवल पे और आज के वीडियो में बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक जो कि अभी पूरे देश में आग की तरह फैला हुआ है चाहे आप बात करें बंगाल की चाहे दिल्ली की चाहे य जगह पे क्या है कि ये बात ये जो मुद्दा है ये नागरिक संसोधन अधिनियम जो पास हुआ है ये आग की तरह फैला हुआ है बहुत से लोगों को इसकी जानकारी है और बहुत से लोगों को इसकी जानकारी नहीं है और इस वजह से क्या है कि दंगा भड़कता ही जा र और क्योंकि ये भी एक बहुत ही hot topic है तो इससे exam में questions आने के chances बहुत ज़ादा है तो मैं यहाँ पर कोशिज करूँगा कि कुछ question आपको यहाँ पर complete करा दूसाथ ही इससे related और भी जो un-effect जो है वो भी आपको में clear कर दूँ आपने निश्चा ही कई और भी जगह पे इसके बारे में questions पढ़े होंगे देखे होंगे लेकिन मैं आपको कहता हूँ कि यह आपको मैं थोड़ा कुछ अलग बताऊंगा सुरू में मैं आपको कुछ objective question बता रहा हूँ जो आपके exam में आएंगे और उसके बाद at the end मैं आपको फोड़ा सा one liner के form में दो तीन question करवाओंगा उससे क्या होगा कि उससे आपको इस नागरिक संसोधन अधिनियम जो है नागरिकता संसोधन अधिनियम इससे related चीजे आपको समझ में आ जाएंगी तो चलिए मैं सुरू करता हूँ दोस्तों आप इसका PDF पी डाउनलोड कर सकते हैं PDF के लिए आपको link नीचे description में मिल जाएगा तो चलिए सुरू करते हैं हम आज का प्रश्न पहला question है कि नागरिकता संसोधन बिल सबसे पहले लोग सभा में कब पेस किया गया था तो देखिए ये अभी बहुत से लोगों को ऐसा लग रहा हो कि ये पहली बार launch हुआ है लेकिन नहीं ऐसा नहीं है उस समय क्या था ये सबसे पहले जब मोदी सरकार की पहली governor बनी थी government बनी थी तो उस समय भी ये लोग सभा में पेस किया था और वो समय था जुलाई 2016 लेकिन उस समय इसे आगे नहीं बढ़ाया जा सका और उस समय से पेस किसने किया था तो उस समय से राजनाथ सिंग ने पेस किया था याद रखेंगे आप राजनाथ सिंग ने पेस किया था तो ये चीज़ आप धिहान रखेंगे हो सकता है ये भी पूछ ले कि नागरिक्ता संसोधन बिल में बिल सबसे पहले किसने पेस किया था तो ये राजनात सिंग ने पेस किया था तेरे नेक्ष देखते हैं कि नागरिक्ता संसन बिल लोग सभा में कब पास हुआ तो इसको दुबारा फिर से उस समय इसको खारिज कर दिया गया था दुबारा इसको फिर से यहाँ पेश किया गया और यह लोगसभा में पास हो गया तो देखे कोई भी बिल जो है कभी भी कोई एक्ट जो आता है देखे मैं आपको समझा देता हूँ यहाँ पे एक चीज यह एक्जाम में भी पूछ लिया जाता है बहुत बार कि कोई भी एक् राजी सभा दोनों में से कहीं भी पेस किया जा सकता है ठीक है इन दोनों में से इसे पास करवाना होता है और फिर उसके बाद उसके बाद राष्ट पती उस पे अपनी अप्रूबल देते हैं और उसके बाद वह जो बिल है वो एक्ट बन जाता है तो इसी के बारे में आप C.A.B. के नाम से आता था कि C.A.B. का हम विरोध कर रहे हैं ये कर रहे हैं अब आप देखे को तो वो C.A.A. बोलते हैं तो बहुत से लोग इसमें भी कन्फ्यूज हो रहे होंगे कि पहले यार C.A.B. था अब C.A.A. हो गया है ये क्या है अब C.A.B. कहां चला गया कि C.A.A. क्या है तो देखे मैं आपको दोनों चीज़े कन्फर्म कर देता हूँ कि जब इस बिल को लोग सभा में पेस किया गया था तो इसे C.A.B. के नाम से बुलाया जा रहा था यानि कि नागरिक्ता संसोधन बिल, सिटिजन सिप एमेंडमेंट बिल ठीक है लेकिन जब ये लोग सभा राजसभा में पास होके इसे राश्टपती ने अप्रूभल दे दिया तो ये legislation hemen act बन गया ये citizenship amendment act बन गया तो ये खत्म होके ये बन गया ठीक है तो इसमें आपको 2019 को ठीक है अभी मैं इसे related सिर्व आपको question करवा रहा हूँ और इसके बाद मैं इसके बारे में भी आपको थोड़ा सा समझा दोगा अगर आप interested होंगे तो आप सुन लेना और अगर आपको जानकारी है तो आप सिर्फ इसको as a quiz खेल के भी कि आपको कितने question इसमें से आते हैं आप as a quiz लेके इसे जो भी जितने भी question है आप उसके बाद चले जाना रुकने की कोई जरूत नहीं है क्योंकि मुझे ही पता है कि हर एक वेक्ती का समय जो है बहुत कीमती है आप उस समय को किसी और चीज में invest करें अगला है कि नागरिक्ता संसोधन बिल राजसभा में कब पास हुआ नागरिक्ता संसोधन बिल सबसे पहले लोग सभा में पेस किया गया फिर उसके बाद राजसभा में पेस किया गया तो राजसभा में ये 11 दिसंबर को पास हो गया उसके बाद ये राश्टपती के पास गया और राश्टपती ने इस पर हस्ताक्षर कब किया अपना तो राष्टपती ने इस पे कब किये 12 दिसंबर को हस्ताक चरकिया तो देखिए यहाँ मैं आपको फिर से एक बार रिवाइंड करवा दे रहा हूँ कि 9 दिसंबर को ये लोग सभा में पास हुआ 11 तारिक को राज सभा में पास हुआ और 12 तारिक को हमारे प्रेजिडेंट साब सिरी रामनाथ कोबिंद ने इसे पास कर दिया और ये क्या बन गया फिर CAB जो है वो CAA बन गया यानि कि नागरिक्ता संसोधन बिल जो है वो नागरिक्ता संसोधन अधिनियम बन गया ठीक है नागरिता संसोधन बिल के पक्ष में लोक सभा में कितने वोट गिरे देखिए ये पास होना और फेल होना ये उस पे गिरे वोटों के अधार पे होता है ये गिरे वोटों के अधार पे होता है तो अगर मैं बात करूँ कि लोक सभा में इस पे कितने वोट गिरे इसके पक्श में तो कुल इसके पक्श में 311 वोट गिरी और 80 वोट जो है इसके विपक्श में गिरे 80 वोट इसके विपक्श में गिरे यानि कि as it is total 391 वोट जो है वो लोग सभा में इस बिल पे count हुए ठीक है तो पक्ष में गिरे कितने पक्ष में गरी 311 याद रखें मैं धीरे धीरे बता दे रहा हूँ आपको विपक्ष में गिरे इसके विरोध में गिरे 80 और total कितने हो गए 391 ठीक है याद रखेंगे आप नेक्ष देखते हैं कि नागरिता संसोधन बिल के पक्ष में राजसभा में कितने वोट गिरे तो राजसभा में जो है टोटल गिरे 125 वोट इसके पक्ष में ठीक है ये वोट इसके पक्ष में गए और बांकी 105 वोट जो है ये इसके विपक्ष में आए ये भी आप याद रख हो गया और उसके बाद ये क्या बन गया अब देखिए अब यहाँ पर हम क्या बात करेंगे अब हम बात करेंगे नागरिक्ता संसोधन अधिनियम की क्योंकि उस समय तक वो बिल चल रहा था लेकिन जब राजी सभा और लोग सभा दोनों से पास हो गया तो अब ये क्या बन गया अब ये बिल अधिनियम बन चुका है तो इसमें क्या है तो देखिए नागरिक्ता संसोधन अधिनियम ठीक है सिर्फ पाकिस्तान अफगानिस्तान और बांगला देश के अलब संख्यों को इसमें सामिल किया गया है आगे है कि नागरिक्ता संसोदन अधिनियम 2019 के तहट कट अफ तारीख क्या रखी गई है कट अफ तारीख से कि आपके हमारे एक्जाम में कट अफ मार्क्स होते हैं इस तरह से इसके लिए कट अफ तारीख रखी गए कि इस तारीख से के पहले से जो जो रह रहे हैं भारत में लगातार वो उन्हें मिलेगा इस बिल के तहट हम सिटिजन सिप देंगे ठीक है और जो इसके बाद रह रहे हैं तो उन्हें दूसरी प्रोसेस से लेना होगा ठीक है तो इसके लिए जो cut-off डेट रखी गए वो 31 दिसंबर 2014 रखी गए इस समय से पांच साल लगातार भारत में रहे हैं ठीक है पांच साल जिसमें से एक साल आपको continue एक साल भारत में ही रहना है वो आपको प्रूफ देना होगा और उसके अलावा पांच साल आपको रुक रुक के रहना है तो वैसे में अगर आप रहे हैं वो जो वेक्ति हैं वो रहे हैं तो उन्हें नागरिकता दी जाएगी भारत की तो इसके लिए कट अफ तारिक 31 दिसंबर 2014 रखी गई है जिस पे ये काउंट होगा 31 दिसंबर 2014 के हिसाब से क्या इसके पांच साल पूरे हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं ठीक है जो बेस इयर हम मानते हैं आगे है कि नागरिकता संसुचनवील 2019 लोक सभा में किस ने पेस किया तो ये ग्रिह मंत्री पेस करते हैं तो अमित साह जी ने पेस किया ठीक है अमित साह जी ने पेस किया और वही जो जुलाई 2016 में आई थी तो उसे राजनाथ सिंग ने पेस किया तो पहला वाला जो है वो राजनाथ सिंग ने पेस किया था और सेकेंड वाला जो है वो आमित साह ने पेस किया तेरे नेक्ष देखते हैं कि बांगला देश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के कितने अलप संख्यक समुदाओं को नागरिकता संसोधन अधिनियम के तहत भारत की नागरिकता दी जाएगी तो देखे इसके तहत जो है कुल छे, कुल छे लोगों को, कुल छे अलप संख्यक समुदाओं को भारत की नागरिकता दी जाएगी और वो कौन कौन से है तो देखिए एक तो हिंदू, उसके बाद आपको दूसरा आता है क्रिस्चन, फिर उसके बाद आता है सिक, उसके बाद आता है पार्सी, उसके बाद आता है जैन तो यह एक उल छे समुदा है हिंदू, क्रिश्चन, सिक, पार्सी, बौध और जैन ये धर्म जो फॉलो करते हैं इन छेओं को मुसलिम को इससे एक्स्क्लूड रखा गया है मुसलिम को इससे एक्स्क्लूड किया गया है अब देखे, क्यों, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि उनके लिए यह तीनो देश जो है ये बंगलादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान ये तीनो मुशलिम कंट्री हैं और इसके अलावा इनके लिए और भी बहुत सारे कंट्रीज हैं ठीक है तो वहाँ भी वो जा सकते हैं और इसके अलावा यहाँ पर इन्हें उतनी ज़्यादा दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ता है सायद ये भी कोई मतलब रहा हो अब बांकी ज़्यादा मैं इसमें डिटेल में नहीं जाओंगा नियम के तहत नागरिकता लेने के लिए अलप संख्यों को भारत में कितने समय तक रहना होगा तो ये जो है आपको पांच वर्स तक रहना होगा जिस भी अलप संख्या को लेना है पहले ये 11 वर्स था पहले ये 11 वर्स था लेकिन अब जो है ये 5 वर्स किया गया है सिर्फ और सिर्फ इसके लिए ये हमेशा नहीं रहेगा ये कानून ये भी आपको जान लेना है ये हमेशा नहीं रहेगा ठीक है इसके लिए ये नियम जरूरी बन रहा है नेक्स देखते हैं अब देखिए अब यहाँ पे तो मैंने जो भी आपके एक्जाम में कुश्चन बन रहे थे वो मैंने यहाँ पे क्लियर आपको किये हैं अब क्या है कि अब मैं आपसे कुछ वन लाइनर करूँगा और साथ ही कुछ आपको एक्स्ट्रा बाते भी समझाओंगा तो देखिए पहला कुश्चन यहाँ फिर से वन लाइनर के फॉम में आ रहा है कि बांगलादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मुसल्मान क्या भारत में नागरिकता ले सकते हैं भारत की नागरिक्ता कोई भी ले सकता है चाहे वो भांगलादेश, पाकिस्तान और अफगानस्तान के मुसलमान हो या फिर कोई भी हो बिस्तो के किसी भी कोने से कोई भी आदमी लेकिन उसके लिए उसे जो प्रोसेस है वो फॉलो करना पड़ेगा और उसके लिए प्रोसेस में हमें फॉलो करना पड़ेगा Citizenship Act 1955 Citizenship Act 1955 इसमें कहा जाता है कि आपको 14, पिछले 14 सालों में अगर आप 14 साल ठीक है? 11 साल अगर भारत में आप रहते हैं यानि कि आपको इसमें days count होते हैं 14 into 365 days में से 11 into 365 days अगर भारत में रह रहे हैं एक साल आपको आपने 100 रहा हैं किसी साल आपने पूरे के पूरे साल रहे गए किसी साल आप 300 रहे हैं किसी साल आप 300 रहे हैं इस तरह से count करके अगर आप 11 वर्स तक आप last, इसमें last years का count है जैसे कि मैं 2019 की लिए हूँगा तो 2019, दिसंबर से 2019 के पिछले 14 सालों में count किया जाएगा तो इस के तहत अगर भारत में रहते हैं वो proof दिखा देते हैं कि हाँ मैं भारत में रहा हूँ तो उसे भारत की नागरिकता दी जाएगी और इसके अलावा जो भारत के नागरिक हैं उस सबसे उन्हें नागरिकता मिलती है लेकिन अगर कोई बाहर से आता है तो उसे इस हिसाब से ही नागरिकता दी जाएगी अगला है कि बांगला देस, पाकिस्तान और अफ़कानिक्तान देस के अलावा अन्य देसों के हिंधू भारत में नागरिक्ता किस प्रकार ले सकते है तो देखिए अगर इन तीन देशों के अलावा अगर कोई भी आए चाहे वो हिंदू आए चाहे वो सिख आए चाहे वो पार्सी आए चाहे वो जैनिजम आए चाहे वो बॉद्धिजम वाले आए चाहे Christianity वाले आए तो उन्हें पुराने मेथड पे ही जाना होगा नागरिक्ता अधिनियम 1905 के अनुसार ही नागरिक्ता लेनी होगी जैसा कि मैंने उपर में भी बताया है ठीक है कि उन्हें क्या process follow करना होगा उन्हें process follow करना होगा कि उन्होंने पिछले 14 वर्सों में से 11 वर्स भारत में बिताये हो ठीक है जले नेक्स देखते हैं कि बांगलादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अलपसंख्या क्या कभी भी भारत में 5 वर्स रहकर नागरिक्ता ले सकेंगे तो ये ऐसा नहीं है कि कभी भी वो आए 5 वर्स रहकर नागरिक्ता ले सकेंगे अभी ही counting इसका होगा कि जो लोग आएंगे यहां पर जो भारत में रह रहे हैं उनके काउंट करके उनकी जाच करके उनको नागरिक्ता दे दी जाएगे और फिर ये चीज दुबारा नहीं होने वाला है ये भी चीज़ आप ध्यान रखेंगे ऐसा नहीं है कि इसके लिए फिर से कोई दूसरा अगर act आए तो हम कहने ही सकते लेकिन अभी इसके हिसाब से ये दुबारा नहीं होगा ठीक है ये चीज़ आप याद रखेंगे इसमें ऐसा नहीं है कि उनके जितने भी लोग है उनके घर घर जाके सबको अरे भाई आप कौन से धर्म की हो अच्छा बंगलादेश के आप हिंदू हो अच्छा आप बंगलादेश के क्रिस्चन हो तो चलो आपको भारत में नागरिक्ता हम देंगे ऐसा कुछ नहीं होने वाला है जो लोग भारत में रह रहे हैं उन्हें ही नागरिक्ता मिलेगी ठीक है अगला है कि नागरिक्ता अब कुछ चीजें Constitution से हैं कि नागरिक्ता आधिनियम 1955 के थाथ कोई वेक्ति कितने परकार से भारत का नागरिक बन सकता है तो यह चार परकार से बन सकता है ठीक है चार परकार जिसमें कि आप अपने वन्स के हिसाब से यहाँ पे आप जन्म लेके यहाँ पे आप नागरिक्ता प्राप्त करके इन परकार से आप एक बार अगर आप पढ़ोगे तो आपको अच्छे से सिध्यान में आ जाएगा वहीं अगर आप भारत की नागरिक्ता त्याग देते हो, खो सकते हो तो यह कितने परकार से तो यह तीन परकार से खो सकते हैं तीन परकार से, जैसे कि आप एक स्वायत्ता अपने देश की नागरिक्ता छोड़ दे ठीक है या फिर आप किसी दूसरे देश की नागरिक्ता ले ले बिना इन्फर्म किया तो आटोमेटिक वो रद्ध हो जायेगा और कोई ऐसा एक और है जो मुझे अभी दिहान ठीक से नहीं आ रहा है आगे है कि जो बहुत बार एक्जाम में पूछ ले जाता है नागरिक्ता का उलेक्ष समीधान की किस भाग में किया गया है तो ये भाग दो में किया गया है जिसे हमने एक्सप्रेंड किया है अनुछेद 5 से लेके 11 तक यानिका अनुछेद 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 इसके लेकुल 7 अनुछेद बनाएगा है इन सातों में इनको अच्छे से डिटेल किया गया है इनके exceptions, इनके doubt, क्या क्या है उन सभी को यहाँ पर explain किया गया है तो यही भाग दो में कुछ और चीज़ें जुडेंगी इस अनुछेद ये जो amendment हुआ है इसके तहद ठीक है तो I hope आपको यह सारी चीज़ें समझ में आई होंगी और जो भी मैंने बताने का परियास किया है जो भी आपको जानकारी देने का परियास किया है वो आपको पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप वीडियो के एक बार like जरूर करें अपने साथियों साथ भी आप इसे चाहे तो share कर सकते हैं अगर उन्हें भी इसकी जानकारी चाहिए तो वो इन्हें जान सकते हैं और देखें कुछ चीज़ें अगर छूट गई है तो मैं उन्हें आने वाले अपने मैं current affair के वीडियो भी लाता हूँ तो उसमें मैं उन्हें छूटी हुई चीज़ों को उसमें add कर दूँगा ताकि आपको और भी कोई दिक्कत ना हो ठीक है बाकि 2019 से related बहुत सारे वीडियो हमारे आएंगे पूरे साल के important important तो उन्हें सब को आप जरूर देखें और एक हमारा वीडियो जो की 2019 के top 50 awards को मैंने उसमें discuss किया है तो वो आप वीडियो जरूर देखें वो भी आपके बहुत काम की वीडियो होने वाली है इसके लावा एक और वीडियो हमारी आएगी awards को लेके जो की उसमें और भी बहुत सारे awards और हम honors को उसमें discuss करेंगे तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही लेना चाहूँगा मैं आपसे विदा आप अच्छे से पढ़ें और अभी सर्दी का मुसम चल रहा है तो अपना ख्याल भी जरूर रखें तो मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में जैहिन जैभारत वंदे मात्रम